वाड्रा LAND DEAL मामले में JUSTICE Dhingra ने आज अपनी रिपोर्ट मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को सौंप दी है। उन्होंने सीलबंद लिफाफे में एक सौ बयासी पेजों की रिपोर्ट सौंपी है। JUSTICE Dhingra ने कहा कि जमीन आवंटन में गड़बड़ी पाई गई है। JUSTICE Dhingra ने साफ कहा कि इसमें वो सभी विषय हैं जो उन्हें सौंपे गए थे। जो भी साक्ष्य मिला है उन सबका जिक्र रिपोर्ट में है। सरकार चाहेगी तभी पब्लिक करेगी, कब करना है, कैसे करना है, सरकार का निर्णय होगा। उन्होंने बताया कि रिपोर्ट दो हिस्से में सौंपी गई है, एक में जांच है और दूसरे में सबूत। वहीं सीएम खट्टर ने कहा कि देखने के बाद हम इस पर फैसला लेंगे कि आखिर क्या करना है। उन्होंने कहा कि दोषी पाए गए अधिकारियों पर कार्रवाई होगी। आपको बता दें कि वाड्रा पर आरोप है कि उनकी कंपनी स्काईलाइट ने जो जमीन गुरुग्राम के शिकोहपुर में साढ़े सात करोड़ रुपए में खरीदी थी, वही जमीन लैंड यूज चेंज होने के बाद पचपन करोड़ रुपए से ज्यादा में बेच दी। ऐसे ही आरोप हुड्डा सरकार के दौरान दूसरी कंपनियों पर भी लगे हैं। आपको बता दें कि HARIYANA की खट्टर सरकार ने चौदह मई दो हज़ार पंद्रह को HARIYANA, खासकर गुरुग्राम और उसके आसपास की विवादास्पद जमीन सौदों की जांच के लिए जस्टिस एस एन ढींगरा आयोग का गठन किया था। वैसे पहले भी वाड्रा पर बीजेपी किसी न किसी तरह से निशाना साधती रही है। अब देखना ये होगा कि ढींगरा रिपोर्ट क्या नया गुल खिलाती है। देखते रहिए DB Live.